हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का T S G K class YouTube channel में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर, जो आपके आने वाले सभी सरकारी प्रतियोगी परीक्षाओं में महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इसका सही जवाब है साहित्य के क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, vishwa swasthya divas कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब है सात अप्रैल को vishwa swasthya divas मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सी विटामिन निकल जाती है? इसका सही जवाब है विटामिन सी छिली हुई सब्जियों को धोने से निकल जाती है। अगला प्रश्न है, केंचुए की कितनी आँखें होती है? इसका सही जवाब है एक भी नहीं। दोस्तों, केंचुए की एक भी आंखें नहीं होती हैं। पांचवा प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य का वर्णन किया गया है? इसका सही जवाब है भाग चार क में भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है, हैजा नामक रोग किसके कारण होता है? इसका सही जवाब है वाइब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणुओं के कारण हैजा नामक रोग होता है। अगला प्रश्न है, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? इसका सही जवाब है अटॉर्नी जनरल भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। अगला प्रश्न है, किस धातु को काला शीशा के नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब है ग्रेफाइट को काला शीशा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही जवाब है मुंबई में आर बी आई का मुख्यालय स्थित है। दोस्तों, आर बी आई का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न है, हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? इसका सही जवाब है दिल्ली में हुमायूं का मकबरा स्थित है। अगला प्रश्न है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किस किस के बीच हुई थी?
इसका सही जवाब है अकबर और हेमू के बीच पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी। अगला प्रश्न है, स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? इसका सही जवाब है उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण हुआ था। अगला प्रश्न है, सिंधु की सहायक नदी कौन सी है? इसका सही जवाब है यमुना नदी सिंधु नदी की सहायक नदी है। अगला प्रश्न है, श्रीनगर किस नदी के किनारे स्थित है? इसका सही जवाब है झेलम नदी के किनारे श्रीनगर स्थित है। पंद्रहवां प्रश्न है, भारतीय नेपोलियन के नाम से किसे जाना जाता है? इसका सही जवाब है समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब है बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के किसी भी राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? इसका सही जवाब है सरोजनी नायडू, जो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल थी। ये भारत में किसी भी राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल थीं। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? इसका सही जवाब है नेपच्यून सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे अमीर आदमी कौन है? इसका सही जवाब है मुकेश अंबानी एशिया का सबसे अमीर आदमी है। बीसवां प्रश्न है, अंग्रेजी भाषा की लिपि कौन सी है? इसका सही जवाब है रोमन लिपि अंग्रेजी भाषा की लिपि है। अगला प्रश्न है, किस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है? इसका सही जवाब है पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? इसका सही जवाब है न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है। अगला प्रश्न है, I M A यानी भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ स्थित है?
इसका सही जवाब है भारतीय सैन्य अकादमी देहरादून में स्थित है। दोस्तों, I M A का full form क्या होता है, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उच्च न्यायालय किस राज्य में स्थित है? इसका सही जवाब है कोलकाता में अंडमान निकोबार द्वीप समूह का उच्च न्यायालय स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? इसका सही जवाब है लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने एजुकेशनल ग्रुप में शेयर ज़रूर करें।